Hello future doctors, I welcome you all to this wonderful platform of Cation Aspirants.
So hello future doctors, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 15% all india quota के अंदर Round 3 Counselling के लिए category wise expected cut off rank क्या हो सकता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको कुछ फैक्ट्स बता देता हूँ कि इस बार Round 3 Counselling में जो Vacent Seats आपको देखने को मिलेगा, ये Vacent Seat प्रीवियस ईयर्स की जो Vacent Seat थे उन Vacent Seat से ज़्यादा होगा। क्यों ज़्यादा होगा? क्योंकि इस बार Counselling प्रोसेस में कुछ मॉडिफिकेशंस किया गया, जिस मॉडिफिकेशन के तहत ये बोला जा सकता है कि इस बार Round 3 Counselling में आपको कुछ ज़्यादा Vacent Seat देखने को मिलेगा। बट ये Vacent Seat का इंक्रीजमेंट आपको 15% all india quota के अंदर ही दिखेगा, एम्स के अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना। एम्स में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा इस साल, क्योंकि इस साल ये देखा गया है कि कोई भी कैंडिडेट को अगर एम्स मिल जा रहा है तो वो एम्स में एडमिशन ले रहे हैं और सीट वैकेंट नहीं कर रहे। तो यही वजह है कि आपको Round 3 Counselling में एम्स में बहुत ही कम सीट वैकेंट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। मगर आप 15% all india quota के अंदर इस साल कुछ ज़्यादा Vacent Seat एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसका रीज़न क्या है, मैं एक दो रीज़न आपको बता देता हूँ। इसका देखो प्राइमरीली रीज़न यही है कि प्रीवियस ईयर्स में अब राउंड 2 Counselling के बाद और कॉलेज के अपग्रेडेशन के लिए चॉइस फिल नहीं कर सकते थे। राउंड 2 Counselling में जो कॉलेज आपको अलॉटेड होता उसी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना पड़ता। बट इस साल से ये नहीं हो रहा है, ये राउंड 2 Counselling में ना हो के ये Round 3 Counselling में हो रहा है कि Round 3 Counselling में आपको जो कॉलेज मिल रहा है उसी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा और Round 3 Counselling के बाद आप फर्दर Counselling प्रोसेस के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है ना। और अगर आपने Round 3 Counselling में एडमिशन ले लिया तो Round 3 Counselling के बाद जो भी नेक्स्ट राउंड Counselling होगा, यानी कि जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड Counselling होगा, उस स्ट्रे वैकेंसी राउंड Counselling में आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो यही वजह है कि कुछ कुछ कैंडिडेट्स राउंड 2 Counselling बस इसलिए अटेंड करेगा कि वो देखने के लिए अगर उसको स्टेट में कोई अच्छा वाला कॉलेज नहीं मिला तो वो राउंड 2 Counselling में जो अलॉटेड कॉलेज होगा उसी कॉलेज में वो एडमिशन ले लेगा, ठीक है ना। और इसका और एक रीज़न मैं बता देता हूँ, इस बार Round 3 Counselling में आपको ज़्यादा Vacent Seat देखने को मिलेगा। इसका सेकंड रीज़न ये हो सकता है कि अगर आप अच्छे से देखोगे तो इस बार स्टेट की हर एक एक स्टेट की राउंड 2 Counselling के रिजल्ट आने के बाद ही All india quota का जो Round 3 Counselling है उसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है। लगभग उसी टाइम के आसपास इसका Round 3 Counselling का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो बच्चे जो राउंड 2 Counselling बस इसीलिए अटेंड किया था कि अगर उनको स्टेट में कोई अच्छा वाला कॉलेज ना मिले तो वो All india quota की राउंड 2 Counselling में जो अलॉटेड कॉलेज होगा उसी में एडमिशन ले लेगा। ये जो कैंडिडेट होगा ये कैंडिडेट राउंड 2 Counselling में एग्जिट कर जाएगा, क्योंकि आप अगर अच्छे से देखोगे तो जो all india Rank में आपको जो कॉलेज मिल रहा होगा ना, उससे बेटर कॉलेज उसी रैंक पे आपको स्टेट में मिल जाएगा, अगर आपके पास उस स्टेट का डोमिसाइल है तो, ठीक है ना। अगर आप किसी स्टेट के रेसिडेंट है या फिर आपके पास उस स्टेट का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो आप एक चीज़ देखना कि जो आपकी ए I R होगा ना, उस ए I R में आपको 15% All india quota के अंदर जो कॉलेज मिल रहा है ना, उससे बहुत ही ज़्यादा बेहतर कॉलेज आपको उस स्टेट की स्टेट कोटा के अंदर मिलेगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि इस साल Round 3 Counselling के लिए Expected Cutoff Rank क्या हो सकता है।
ओके, तो सबसे पहले देखते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए। अनरिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए राउंड टू का क्लोजिंग रैंक था twenty two thousand one hundred and four। अगर प्रीवियस ईयर्स की डेटा को एनालाइज करें तो आपको प्रीवियस ईयर्स राउंड टू से लेकर Round 3 तक 11% इंक्रीजमेंट दिखेगा आपको, ठीक है ना। अगर इस हिसाब से हम देखें तो इस साल Round 3 का Cut Off Rank हो सकता है twenty four thousand seven hundred thirty one से लेकर twenty four thousand nine hundred and thirty six तक, ठीक है। अगर इस 11% के हिसाब से देखें तो twenty four thousand seven hundred and thirty one से लेकर twenty four thousand nine hundred and thirty six के अंदर अंदर रहेगा। तो चलिए अभी देखते हैं ओबीसी कैंडिडेट के लिए। ओबीसी कैंडिडेट के लिए राउंड टू का क्लोजिंग रैंक था twenty two thousand four hundred and fifty six and round three के लिए Expected Cut Off Rank है twenty four thousand nine hundred and forty four से लेकर twenty five thousand three hundred and twenty के अंदर अंदर Expected cut off rank रहेगा Round 3 Counselling के लिए ओबीसी के लिए। देखिए अगर प्रीवियस ईयर्स की डेटा को एनालाइज किया जाए तो यहाँ पे आपको कुछ लगभग टेन परसेंट के आसपास इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। उसी हिसाब से हमने यहाँ पे जो Expected cut off rank हो सकता है उसको लिख के रखा है। इसके साथ साथ उन सभी चीज़ों को हमने ध्यान में रखा कि जो बदलाव इस साल Round 3 Counselling के लिए किया गया है, ठीक है ना। तो उन सभी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये मेरा स्ट्रॉन्ग प्रेडिक्शन है कि ओबीसी कैंडिडेट के लिए इस साल Round 3 Counselling में Cut Off Rank twenty four thousand nine hundred and forty four से लेकर twenty five thousand three hundred and twenty के अंदर ही रहेगा, ठीक है ना। ई डब्ल्यू एस के लिए अगर आप पहले साल का डेटा देखोगे तो कुछ 8.5% के आसपास आपको इंक्रीजमेंट दिखेगा, ठीक है ना, राउंड टू Counselling से लेकर Round 3 Counselling में। तो इस साल राउंड टू Counselling का क्लोजिंग रैंक था twenty four thousand four hundred and thirty, तो जो Expected cut off rank आ रहा है twenty six thousand five hundred and sixty four से लेकर twenty seven thousand one hundred and ninety seven. मेरा ये स्ट्रॉन्ग प्रेडिक्शन है इस साल E W S category candidate के लिए Round 3 में Expected cut off rank इसी के अंदर अंदर रहेगा, ठीक है ना। तो चलिए अभी देखते हैं एससी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए। एससी के लिए पिछले साल राउंड टू से Round 3 तक 15% रैंक का इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। तो इस बार राउंड टू का क्लोजिंग रैंक था एससी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए one lakh sixteen thousand eight hundred and eighty seven. Round three का जो Expected cut off rank है वो रैंक है one lakh thirty four thousand seven hundred and four से लेके one lakh thirty six thousand and ninety one. Okay, चलिए अभी डिस्कस करते हैं एसटी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए। एसटी के लिए भी पहले साल देखा गया था राउंड टू से लेकर Round 3 तक 15% सीट का इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिला था। इस साल राउंड टू के लिए क्लोजिंग रैंक था one lakh forty five thousand two hundred and fifty four, तो जो Expected cut off rank होगा वो रैंक इसी रैंक के अंदर ही रहेगा one lakh fifty eight thousand four hundred and fifty seven. इसी रैंक के अंदर अंदर आपको Round 3 का Cut Off Rank क्लोज होते देखेगा एसटी कैंडिडेट के लिए। मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा चीज़ बता देता हूँ कि ये जो Cut Off Rank आप यहाँ पे देख रहे हो ये सभी cut off rank expected cut off rank है। ये जो Cut Off Rank आपको यहाँ पे दिख रहा है ये सभी cut off rank previous years के डेटा उसके साथ साथ इस साल जो बदलाव किया गया है उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इस Cut Off Rank के ऊपर बेस करके आप Counselling अटेंड करने का डिसीजन ना लें, क्योंकि बहुत बार ये भी देखा गया है कि प्रीवियस ईयर्स के डेटा एनालाइज करके जो भी Cut Off Rank बन के आता है उस Cut Off Rank से ज़्यादा लो Cut Off Rank उस राउंड Counselling में जा रहा है, ठीक है ना। तो मेरा आप सभी लोगों से यही विनती है कि कोई भी Cut Off Rank अगर आपको ऑनलाइन दिख रहा है तो 99% चांस यही है कि वो cut off rank previous years के डेटा को एनालाइज करके बनाया गया है।
तो इस Cut Off Rank के ऊपर बेस करके आप Counselling अटेंड करने का डिसीजन ना लें, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए बताऊँ तो मेरा जो प्रेडिक्शन है वो प्रेडिक्शन है लगभग कि बिलो 25 के इस बार Round 3 Counselling के लिए Cut Off Rank जाएगा। पर Counselling अटेंड सभी को करना चाहिए। जो भी अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट का रैंक 30,000 से नीचे है ना All India Rank, उन सभी को Round 3 Counselling अटेंड करना ही चाहिए, ठीक है ना। बट यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, Round 3 Counselling अटेंड करने के वक्त चॉइस फिलिंग करने के टाइम आप उसी कॉलेज को रखना जिस कॉलेज में अगर आपका सीट अलॉटेड होता है तो आप उसी कॉलेज में एडमिशन लोगे। कोई ऐसा कॉलेज को Round 3 Counselling में नहीं रखना जो कॉलेज में अगर सीट अलॉटेड होगा तो आप शायद उस कॉलेज में एडमिशन ना भी लो। जैसे कि अगर मान लेते हैं कि कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए Counselling अटेंड कर रहा है, ठीक है ना, वो प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो Round 3 Counselling अटेंड करने के बाद आप कोई भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को ना रखें अपनी लिस्ट में, क्योंकि अगर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज आपको अलॉटेड हो गया तो आप राउंड 4 Counselling या फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड Counselling आप अटेंड नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए मेरा आप सभी लोगों से यही विनती है कि Round 3 Counselling आप अटेंड कीजिए, बट Round 3 Counselling में चॉइस फिल करने के वक्त आप उसी कॉलेज को अपनी चॉइस लिस्ट में रखिए जो कॉलेज आपको एक्चुअल में चाहिए। जो कॉलेज अगर आपको अलॉटेड होगा तो उसी कॉलेज में आप एडमिशन लोगे, कोई ऐसे कॉलेज को नहीं रखे जिस कॉलेज में आपको सीट मिलने के बावजूद भी आप एडमिशन नहीं लोगे, ठीक है ना। Round 3 Counselling अटेंड करने के वक्त ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप उसी कॉलेज को फिल करें जिस कॉलेज में अगर सीट अलॉटमेंट होगा तो आप उस कॉलेज में एडमिशन लोगे, ठीक है। So I hope you enjoyed watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। And if you have any queries please let me know in the comment section.